यूएस का कैलिफोर्निया, जहां है लॉस एंजलिस, हॉलीवुड का घर। साल 1969 की बात है, एक अंधेरी रात थी। लॉस एंजलिस के एक पॉश इलाके में बसे घर में पति पत्नी सोए हुए हैं। एक आहट होती है और कुछ ही देर में दोनों खुद को रस्सी में बंधा पाते हैं। सामने खड़े हैं तीन लोग। शुरू होता है एक खूनी खेल। चाकुओं से गोद कर दोनों की हत्या कर दी जाती है। अगली सुबह पुलिस पहुंचती है। वहां फ्रिज के ऊपर खून से कुछ लिखा हुआ था, हेल्टर स्केल्टर। इन दो शब्दों के पीछे कहानी थी अमेरिका के सबसे कुख्यात Cult की। एक ऐसा Cult जिसका लीडर कहता था कि दुनिया में गोरे और काले लोगों के बीच जल्द ही एक प्रलयकारी युद्ध होने वाला है। उसके अनुसार युद्ध की शुरुआत 1969 की गर्मियों में होनी थी। जब ऐसा नहीं हुआ तो Cult लीडर ने मामला अपने हाथ में लिया। 2 दिन के भीतर 8 क्रूर हत्याओं को अंजाम दिया ताकि अश्वेत लोगों को सिखाया जा सके कि गोरों की हत्या कैसे की जाती है। कौन था ये लीडर, कैसे बना ये Cult, हेल्टर स्केल्टर का क्या मतलब था, ये सब जानेंगे आज के एपिसोड में। नमस्कार, मेरा नाम है निखिल और आप देख रहे हैं ऐतिहासिक किस्सों कहानियों से जुड़ा हमारा रोजाना का कार्यक्रम tarikh. कुछ बयानों से शुरुआत करते हैं। पहला बयान, मैंने तुम्हारे कूड़े से खाना चुना है, मैंने तुम्हारे फेंके हुए कपड़े पहने हैं, मैंने बहुत कोशिश की है तुम्हारी दुनिया में जीने की और अब तुम मुझे मारना चाहते हो। मैं पहले से मरा हुआ हूं, बल्कि ताउम्र मरा ही रहा। मैंने अपनी जिंदगी के 23 साल तुम्हारी बनाई कब्रों में जिए हैं। दूसरा बयान, ये बच्चे जो तुम्हारी तरफ चाकू लेकर दौड़ रहे हैं, ये तुम्हारे बच्चे हैं। तुमने उन्हें सिखाया है, मैंने नहीं। मैंने बस खड़े होने में उनकी मदद की है। फलसफे से लगने वाली ये बातें जिस शख्स के मुंह से निकली थी उसका नाम था Charles Manson. खूंखार अपराधियों के इतिहास में अक्सर एक चीज कॉमन होती है, एक बुरा बचपन। मैनसन के साथ भी यही हुआ था। जन्म होने से पहले ही पिता ने छोड़ दिया उनकी मां को। वहीं उसकी मां उसकी पैदाइश के वक्त एक टीनेजर थी। नशे की लत में धुत एक बार मैनसन की मां ने उसे एक जग बियर के लिए बेच दिया था। उसके अंकल बड़ी मुश्किल से उसे बचा कर लाए। ऐसे बचपन की जवानी एक ही दहलीज पर पहुंच सकती थी, अपराध। 13 साल की उम्र में मैनसन ने अपनी पहली चोरी की और उसके बाद कभी मुड़कर देखा नहीं। 19 साल की उम्र तक वो वैश्यावृत्ति और जुए जैसे अपराधों के चलते दसियों बार जेल जा चुका था। ये 1960 का दौर था। अमेरिका में हिप्पी कल्चर की शुरुआत हो रही थी। LSD जैसे नए नए ड्रग्स मार्केट में आने लगे थे। रॉक संगीत अपने उफान पर था। रॉक के इन दीवानों का एक ही खुदा था, बीटल्स। इंग्लैंड से आया एक बैंड जिसने अमेरिका में खलबली मचा दी थी। बीटल्स के दीवानों में एक नाम Charles Manson का भी था। उसने गिटार बजाना सीखा और जल्दी बीटल्स की तरह संगीतकार बनने के सपने देखने लगा। चार्ल्स की कहानी में एक महत्वपूर्ण बदलाव आया साल 1967 में, जब एक मामले में उसे जेल हुई। जेल में उसे Scientology के बारे में जानकारी हासिल हुई। अब ये क्या थी? 1955 में अमेरिका में इजाद हुआ एक धर्म जिसके एक बहुत ही फेमस फॉलोअर को आप सभी जानते हैं, Tom Cruise.
इस धर्म के मिथक बताते हैं कि करोड़ों साल पहले जीनो नाम का एक एलियन धरती पर आया था। उसने अपने हजारों लोगों को ज्वालामुखी के इर्द गिर्द खड़ा किया और हाइड्रोजन बम की मदद से उन्हें उड़ा दिया। इसके बाद मारे गए सभी एलियंस की आत्मा, जिन्हें Scientology में थेटन कहा जाता है, इंसानों के शरीर में घुस गई। इन आत्माओं को मुक्त करने की जरूरत है और इसके लिए Scientology में एक प्रक्रिया अपनाई जाती है जिसे ऑडिटिंग कहा जाता है। Scientology का मैनसन पर गहरा असर हुआ। जेल से बाहर आकर वो बाकी दुनिया से कटा कटा रहने लगा। हालांकि उसके दिल में सपना था संगीतकार बनने का। इस सपने को उड़ान मिली एक मुलाकात से। जेल से बाहर आकर मैनसन की मुलाकात मैरी बर्नर नाम की एक महिला से हुई। 23 साल की मैरी जल्द ही मैनसन की मुरीद बन गई। दोनों मिलकर पार्क्स में जाते जहां मैनसन अपने ज्ञान का बखान करता। कुल मिलाकर उसका ज्ञान और कुछ नहीं, हिप्पी कल्चर का प्रलोभन भर था। अक्सर महिलाएं उसके निशाने पर रहती, जिन्हें ड्रग्स, उन्मुक्त सेक्स का प्रलोभन देकर वो अपने गैंग का मेंबर बना लेता। धीरे धीरे उसके फॉलोअर्स की संख्या बढ़ती गई और वो खुद को एक धर्मगुरु की तरह देखने लगा। उसने अपने गुट को Manson Family का नाम दे दिया और उन्हें लेकर 1969 में लॉस एंजलिस शहर में आकर बस गया। यहाँ उसने फिल्म इंडस्ट्री में काम करने वाले लोगों से नजदीकी बढ़ाने की कोशिश की और इसी दौरान उसकी मुलाकात हुई डेनिस विल्सन से, जो विल्सन बीच बॉयज नाम के एक बैंड का मेंबर था। विल्सन ने मैनसन को एक म्यूजिक एल्बम रिकॉर्ड करने के लिए पैसे दिए और भी तमाम मदद दी। हालांकि ये सब कुछ यूं ही नहीं था, बदले में विल्सन मैनसन के गैंग की लड़कियों से जब जी चाहे संबंध बना सकता था। लड़कियां मैनसन के जाल में इस कदर फंस चुकी थी कि उसकी हर बात मान भी लेती थी। विल्सन की मदद से मैनसन ने बीच बॉयज के लिए गाना बनाया, साथ ही उसकी पहचान टेरिस मेल्चर और कैंडिस बर्गन से हो गई। कैंडिस एक हॉलीवुड अदाकारा थी और टेरिस मेल्चर एक संगीत निर्देशक का बेटा। दोनों गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड थे और साथ रहते थे। जिस घर में दोनों रहते थे उसका पता था 10050 सिसिलो ड्राइव, लॉस एंजलिस। इस पते का मैनसन की कहानी से एक बहुत महत्वपूर्ण रिश्ता है। उसका और विल्सन का महीनों तक इस घर में आना जाना था, लेकिन फिर कुछ वक्त बाद दोनों के बीच टकराव होने लगा। मैनसन ने विल्सन के लिए गाना लिखा था। जब वो गाना रिलीज हुआ, मैनसन को पता चला कि उसे क्रेडिट नहीं दिया गया है। इस बात से उसके मन में हॉलीवुड के लिए नफरत आ गई। उसने विल्सन को जान से मारने की धमकी दी, साथ ही मेल्चर और कैंडिस को भी धमकी भरे कॉल किए। नतीजा हुआ कि मेल्चर और कैंडिस ने उससे अपने सारे रिश्ते तोड़ लिए। दोनों ने अपना सिसिलो ड्राइव वाला घर भी छोड़ दिया। अब तक 1968 की गर्मियां आ चुकी थीं और मैनसन के हॉलीवुड में करियर बनाने के सपने पूरी तरह खत्म हो गए थे। यहां से मैनसन की जिंदगी का एक नया दौर शुरू हुआ। उसने अपने फॉलोअर्स को साथ लिया और एक पुराने फार्म में जाकर रहने लगा, जहां वो दिन भर बीटल्स के गाने सुनता रहता। नवंबर 1968 में बीटल्स ने एक एल्बम निकाला।
इस एल्बम के गानों पर उसने एक नया मिथक गढ़ा जिसका केंद्र था एक शब्द, helter skelter. Helter Skelter Beatles के एक एल्बम का गाना था जिसके लिरिक्स में आने वाले युद्ध का जिक्र था। अब ये युद्ध जो था जिसका जिक्र हो रहा है वो काल्पनिक था, लेकिन मैनसन ने उसे सीरियसली लिया और लोगों को बताया। गाने के इर्द गिर्द एक पूरा मिथक गढ़ना शुरू कर दिया। उसने अपने फॉलोअर्स से कहा कि जल्द ही गोरे और अश्वेत लोगों के बीच, अश्वेत क्या काले कहना चाहिए, वो खुद को ब्लैक्स कहते हैं, गोरे और काले लोगों के बीच युद्ध होगा जिसमें दुनिया खत्म हो जाएगी। कुछ महीनों तक तो बातें सिर्फ बातें रही, लेकिन फिर मैनसन ने कहना शुरू कर दिया कि युद्ध शुरू करने के लिए उन्हें खुद मदद करनी पड़ेगी। और इसका मतलब क्या निकल रहा था कि Manson Family के लोगों को काले लोगों को सिखाना होगा कि युद्ध कैसे होता है। शुरुआत हुई एक ड्रग डीलर को गोली मारने से। इसके बाद मैनसन ने अपने फॉलोअर्स से अपने एक दोस्त को किडनैप करने को कहा। Manson Family ने 2 दिन तक उस आदमी को अपने पास रखा, फिर उसकी हत्या कर दी। इस दौरान उन्होंने दीवार पर खून से कुछ नारे लिखे और एक सिंबल बना दिया। ये सिंबल ब्लैक पैंथर नाम के एक संगठन का था जो काले लोगों के अधिकारों के लिए काम करता था। मैनसन चाहता था कि इस कत्ल का नाम ब्लैक पैंथर्स के सर चला जाए और काले और गोरों के बीच दंगे फिर शुरू हो जाएं। लेकिन ऐसा होता इससे पहले ही Manson Family का एक सदस्य पुलिस के हत्थे चढ़ गया। मैनसन को डर था कि जल्दी पुलिस उस तक भी पहुंच जाएगी और इसलिए उसने एक खतरनाक प्लान बनाया। 8 अगस्त की तारीख थी। शैरन टेट नाम की एक हॉलीवुड अभिनेत्री घर पर सोई हुई थी। घर का पता 10050 सिसिलो ड्राइव, लॉस एंजलिस। ये वही घर था जहां मैनसन के पुराने दोस्त रहा करते थे। ये घर लॉस एंजलिस शहर के एक पॉश इलाके में था। Manson Family के 4 लोग घर में घुसे और 6 लोगों की हत्या कर दी। शैरन 8 महीने 15 दिन की गर्भवती थी। उन्होंने अपने बच्चे को बचाने की खूब कोशिश की, हत्यारों से मिन्नतें की कि वो उन्हें बंधक बना लें और एक बार बच्चा पैदा हो जाए तो फिर चाहे उन्हें मार दें, लेकिन हत्यारों ने उनकी एक भी नहीं सुनी। अगली सुबह पुलिस पहुंची तो वहां घर के दरवाजे पर खून से पिग यानी सुअर लिखा हुआ था। मैनसन यही नहीं रुका, अगले रोज उसके लोग एक और पते पे पहुंचे। यहां रहने वाले पति पत्नी की हत्या की ओर जाते हुए फ्रिज पर हेल्टर स्केल्टर लिख दिया। 2 रातों के अंदर एक पॉश इलाके में 8 लोगों का कत्ल हो चुका था, वो भी एलए में। पुलिस तुरंत हरकत में आई, तहकीकात शुरू हुई और कुछ महीनों बाद पुलिस ने मैनसन तक पहुंचने का रास्ता खोज लिया। अंततः उसे गिरफ्तार भी किया। अदालत में केस चला पूरे 9 महीने तक। इस दौरान मैनसन के बयानों ने खूब सुर्खियां बटोरी। इनमें से कुछ बयानों को हमने शुरुआत में सुनाया था। जिस रोज फैसले का दिन था, मैनसन गंजा होकर अदालत में हाजिर हुआ। पूछे जाने पर उसने कहा, मैं शैतान हूं, शैतान गंजा होता है। मैनसन और उसके 3 साथियों को फांसी की सजा मिली, लेकिन अगले ही साल इसे उम्र कैद में कम्यूट कर दिया गया, इसलिए कि कैलिफोर्निया ने उसी साल मृत्युदंड को समाप्त करने का फैसला किया था। मैनसन जेल चला गया, लेकिन उसके Cult की कहानी यहां खत्म नहीं हुई। साल 1975 में Manson Family का नाम एक बार फिर सुर्खियों में आया जब उसके एक फॉलोअर ने राष्ट्रपति जेरल्ड फोर्ड की हत्या की कोशिश की। किस्मत से हत्यारे की बंदूक जाम हो गई और फोर्ड बच गए। जहां तक मैनसन की बात है, वो ताउम्र जेल में रहा और साल 2017 में जेल में ही उसकी मौत हुई। tarikh का एपिसोड लिखा था हमारे साथी कमल ने और कैमरे पे से पंकज ने रिकॉर्ड किया था। देखते रहिए The Lallantop.